मासिंग आराम तोधरी के मौत परकंड को लेकार प्लीस परसासन और प्रिजनों के विश लंबे समय तक वारता चले और वारता चलने के बाद महामला सुलज़ भी गया है अब प्रिजन सब लेने को राजी भी हो तुके इस कवर को देखने से पहले सेर्थ जरूर कीज़ेगा क्योंकि साचोर सेतर का हर व्यक्ति जानना चाहा रहा था कि मासिंग आराम के साथ गटना क्या हुई और उसके बाद प्लीस परसासन ने क्या कारवाई की और प्रिजन क्या महंग कर रहे हैं अब मैं बताता हूँ आपको गटना गटित होती है जिसमें उसके बड़ तोड़ वार भी होते हैं और वार होने से उसकी मौत भी हो जाती है सोचना पर साचोर प्लीस भी मौके पर पहुंचती है और 108 एमूलेंस के जरिये उसको साचोर के सरकारी अस्वताल लाया जाता है वहां से उसे नीजी अस्वता के दोरान उसको मर्तक गोसित कर दिया जाता है उसकी मौत हो जात के बाद जाओ प्लेस ने सहो को सांचोर सरकारी अस्वडाल की मौरतरी में रखवा दिया और इधर परीजन मांग कर रहे थे कि आरोपियों को गिरपतार किया जाए मासिंगा राम के साथ करने वाले गटना करने वाले अपराजियों को गिरपतार किया जाए जब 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 गिरपतार नहीं होंगे हम सहो उठाएंगे नहीं लेकिन प्लेस परीजनों के वीच लंबे समय तक वारता चली और उस वारता का निसकर से निकला, प्लीस ने प्रिजनों को आस्वास्त किया, हम प्रिजनों की रिपोर्ट के आधार पर मामला दर्ज कर जान सुरू कर देंगे और आरोपियों को जल्द गृपतार कर मामले का खुलासा भी करेंगे जब प्लीस ने उनको प्रीजमों को आस्वस्त किया प्रीजन भी मान गए और उन्हें सव लेने से राजी भी हो गये और प्लीस ने मेडिकल बॉर्ड से पॉस्ट माटरम करवाकार सव प्रीजमों को सुपर्ज कर दिया अब देखने की बात यह होगी, प्लीस फरसासन इस मामले को लेकर किती तत्वरियता दिखाती है, और कब तक इस मामले का खुलासा करती है, अब प्लीस ने अलग-अलग टीमें भी गठित करना शुरू कर दिया है, और प्लीस की अलग-अलग अलग एंगलों से जांस करनी करिए कि यो ज वहां करता है ऐसा रहा है कि सांचोर में सांचोर में सांचोर झाल झाल झाल